तो कब्ज बस इतना है? आप हर समय कुछ न कुछ खाते रहते हैं। दक्षिन भारत में हमें एक चमतकार मिल गया। ये आपकी आहार नली को साफ रखेगा। साफ मलाशय स्वास्त के लिए बहुत जरूरी है। अगर आप फास्ट फूड जोइंट या सूपर मारकेट से लिया हुआ खाना खा रहे हैं, आप आम तौर पर बहुत कम पानी की मातरा वाला खाना खा रहे होंगे। अगर मासाहरी खाना है तो भी दिक्कत है, क्योंकि ये सिस्टम में बहुत धीरे आगे बढ़ता है। आप जो भी खाना खाते हैं, उसमें पानी की मातरा ज्यादा होनी चाहिए। आपके शरीर में 70 प्रतिशत से ज्यादा पानी है। अगर आप कोई सबजी खाते हैं, तो इसमें आम तौर पर 70 प्रतिशत से ज्यादा पानी होता है। फलों में 90 प्रतिशत से ज्यादा पानी ह तो अगर आप परियाप्त मात्रा में सब्जियां, फल, मेवे, अंकुरिच चीजें अपने खाने मे लाएं, तो पेट साफ होने की कोई दिक्कत ही नहीं होगी। आप बहुत सूखा खाना खा रहे हैं, जिसमें पानी की मात्रा नहीं होती है। तो अगर आप परियाप्त मात्रा में सब्जियां, फल, मेवे, अंकुरिच चीजें अपने खाने में लाएं, तो इस परिशानी का हल अपने आप हो जाएगा। तो कब्स बस इतना है, आप हर समय कुछ न कुछ खाते रहते हैं। अगर आपके खाने में परियाप्त अंतर हो, एक खाने से दूसरे के बीच में आपको कब्स नहीं होगी। अगर आप हर समय खा रहे हैं, तो ये एक समस्या है। आम तोर पर परमपरागत रूप से पहला निवाला घी का होता था। घी एक लुब्रिकंट है, जो आहार नली को चिकना कर देता है। ये पहली चीज है जो आपको खानी चाहिए, जिससे कि ये खाने का रास्ता आसान बना दे। लेकिन ध्यान रहे, अगर आप घी और कार्बोहाइडरेट साथ में लेते हैं, घी और चीनी साथ में लेते हैं, तो ये फैड बन जाता है। लेकिन अगर आप सिर्फ घी लेते हैं, या शुरुवात में खाने के छोटे से निवाले के साथ घी लेते हैं, तो ये लुब्रिकेंट की तरह काम करता है, तो जो घी का इस्तेमाल सही तरीके से करता है, उसका मलाशय हमेशा साफ रहता है, क्योंकि वहाँ कुछ चिपकता नह ही है, वहाँ कुछ भी ज्यादा देर तक नहीं ठहरता है, योग सिंटर में दिन के शुरुवात, नीम और हल्दी की छोटी गोलियों के साथ होती है, आपके सिस्टम में ये क्या असर डालती है, इसके बहुत सारे पहलू हैं, एक चीज ये तुरंट करती है, कि ये आपकी आहार नली को साफ रखेगी, जब हम साफ कहते हैं, ये ऐसी जगह है, जहां दूसरे जीव बहुत ज्यादा तादात में रहते हैं, तो इस आहार नली में बहुत सारे सूक्ष्म जीव रहते हैं, इन में से बहुत सारे हमारे लिए फायदेमंद हैं, हम उनकी वज़े से जिन्दा हैं, हम उनकी वज़े से खाना पचा पाते हैं, फिर के भीतर बहुत सारी चीजें उनकी वज़े से होती हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे हैं, जो हमारे लिए नुकसान दायक हैं, नीम की खासियत है, खास कर जब इसे हल्दी के साथ लिया जाए अगर ये दोनों चीजें साथ में हूँ तो ज्यादा तर वो चीजें जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी नहीं है जो चीजें हमारे शरीर को नुकसान पहुँचा सकती है किसी भी तरह का परजीवी, ये सभी चीजें दूर हो जाती है साथ मलाशय स्वास्थ के लिए बहुत ज़रूरी है दूट से बनी चीजों में कुछ एंजाइम्स होते हैं जिनका इस्तिमाल आजकल कपड़ा चिपकाने वाले पदार्थों को बनाने के लिए किया जाता है ये पदार्थ पानी में घुल नहीं पाते तो जब आप बहुत सी दूर्ट से बनी चीजें खाते हैं ये आपके मलाशय में जाकर चिपक जाता है तो जो मल आसानी से सिस्टम के बाहर निकल जाना चाहिए वो बाहर नहीं निकलता उर्ष्न कटिबंधी एक शेत्र के ये तीन चमतकारी फल है इनको सही तरीके से मिला कर त्रिफला बनता है अगर आप इसे थोड़े से पानी या एक चमच दूद या किसी भी तरह से लेते हैं या शहत के साथ भी लेते हैं तो सिस्टम की सफाई हो जाती है लेकिन अगर आपको ये सब नहीं मिलता है तो हमने दक्षन भारत में एक चमतकार ढूंडा है इसे अरंडी का तेल कहते हैं बस थोड़ा सा आदा चमच अरंडी का तेल हर रोज रात में गरम करके पानी या दूद में डालिये और पी जाईए आप देखेंगे कि आपका मलाशाय साफ रहेगा अगर आप ये नहीं जानते हैं अजकल डॉक्टर्स ये मान रहे हैं आपके दिमाग में जो हो रहा है और नीचे जो हो रहा है ये एक दूसरे से जुड़े हैं हमने योग में हमेशा ये बताया है अगर आप अपने विचारों और भावनाओं में कब्ज ग्रस्थ हैं तो आपको सहज रूप से नीचे भी कब्ज हो जाएगा आप ये जानते हैं? देखे किस तरह आपका दिमाग और दूसरे अंग आपस में जुड़े हुए हैं क्योंकि आप यहाँ पर जो भी करते हैं स्वाभाविक रूप से ये आपके जीवन की बुनियात पर असर डालता है मूलाधार पर असर पड़ता है सिर्फ इसलिए कि आपके दिमाग में बेकार की चीज़ें चल रही है अगर आप डर जाते हैं तो या तो आपको दस्त लग जाएंगी या कब्ज हो जाएगा इसलिए कहते हैं डर के मारे पैंड गीली होना या तो ये गलत समय पर निकल रहा है या फिर ये इकठा हो रहा है जो भी हो आपका पेठ खराब है दोनों तरीके से आपके दिमाग में जो हो रहा है और नीचे जो हो रहा है ये एक दूसरे से जुड़े हैं दोनों आपका हमें